दोस्तों लेके आ चुका हूँ दो ऐसे फ़ोन्स जिनका कंपटीशन आपस में बन रहा था और मैंने भी सोचा क्यों ना इनका कंपैरिजन करा दिया जाए और आपको बताया जाए कि इनमें से कौन सा फ़ोन बेहतर रहेगा, आपके लायक रहेगा। एक तरफ रहता है रेडमी का 10 प्राइम और दूसरी तरफ रहता है रियलमी का 30s। ये ज़्यादा फ़ोन पुराना नहीं है और ये भी ज़्यादा खास पुराना नहीं है, इसका तो फाइव जी वेरिएंट भी आ गया है। तो कहीं ना कहीं ये दोनों फ़ोन की प्राइसिंग की बात करते हैं। सबसे पहले तो ये आपको मिल जाता है लगभग सात आठ हज़ार रुपये से शुरू होगा, अलग-अलग समय पे अलग-अलग प्राइस होती है और लगभग बारह तेरह हज़ार रुपये तक जाएगा। इसकी शुरुआत ही लगभग ग्यारह बारह हज़ार रुपये के आसपास से होगी। इंस्टेंट डिस्काउंट वगैरह लगा दिया तो और मज़े ही मज़े हैं, बाकी आपके बार्गेन कराने पर है कि आप कैसे इसे खरीद पाओगे। तो ये चीज़ आती है कि भाई लगभग प्राइसिंग में हज़ार से दो हज़ार का अंतर है और फीचर्स में कितना अंतर है, क्या इससे अपग्रेड करके इसमें जाना बेहतर रहेगा या कहीं ना कहीं अगर आपको पैसे भी कम खर्च हो रहे हैं, वो सारी चीज़ें मिल रही हैं जो इसमें मिल रही है, तो आपका क्या काम इतने कम पैस-, अ, प्राइस में चल जाएगा, ये सब कुछ आपको पता चलेगा इस वीडियो के अंदर। ये दो फ़ोन्स महान कम-, अ, कन्फ्यूज़न का कारण बनेंगे आपके लिए, जिनका आपका कन्फ्यूज़न का इलाज मैं आपको इस वीडियो के अंदर देने वाला हूँ। ये फ़ोन्स मेरे को डी के जी मोबाइल्स की तरफ से मिले हैं, तो अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो उनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे। साथ ही आपको, अ, अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। और कोई भी कंपैरिजन अगर आप देखना चाहते हैं तो उन मॉडल्स को आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करो कि मेरे को ये वाला देखना है कंपैरिजन, कि भाई क्वालिटी कॉन्फ़िगरेशन में कहाँ पर स्टैंड करा, तो आप कमेंट करके बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना लेकिन कंपलसरी है। फटाफट ओपन करते हैं इन बॉक्सेस को, देखते हैं क्या खास है इसमें आपके लिए। तो वेलकम बैक दोस्तों, और आज हमारे पास है Realme C30s और Redmi का 11 Prime। प्राइस लगभग दो हज़ार रुपये के आसपास का अंतर है और बॉक्सेस अगर आप देखेंगे तो बहुत बड़ा अंतर है। एक येलो कलर में है और दूसरा वाइट कलर में, और बैक पर आपको काफ़ी सारी specifications दोनों में ही दे रखी हैं। फटाफट हम लोग ओपन करते हैं बॉक्सेस को, एसेसरीज को पहले आपके सामने ले आते हैं कि भाई क्या-क्या देखने को मिल जाता है। तो एसेसरीज में ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। सबसे पहले तो आपको ये फर्रा देखने को मिल जाता है जिसे कि आप पढ़ सकते हैं या फिर कुछ भी कर सकते हैं जो भी आप चाहें। साथ ही आपको मिल जाते हैं ये दो भारी भरकम से चार्जर। चार्जर की बात करी जाए तो यहाँ पर शेप एंड साइज़ में तो आपको काफ़ी डिफरेंसेस देखने को मिल ही रहे हैं, लेकिन यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशंस में भी काफ़ी अंतर होने वाले हैं। रियलमी आपको 10 वॉट की स्टैंडर्ड चार्जिंग के ऑप्शन देता है, वहीं, अ, रेडमी आपको देता है 18 वॉट की फास्ट चार्जिंग के ऑप्शन। लेकिन यहाँ पर रियलमी में 10 वॉट का स्टैंडर्ड चार्जर तो मिल गया है, लेकिन यहाँ पर साढ़े बाईस वॉट का चार्जर आपको रेडमी ऑफर करता है। हालांकि इससे आप 18 वॉट की फास्ट चार्जिंग का भी मजा ले पाएंगे, वो एक ऑप्शनल रहता है। तो साढ़े बाईस वॉट का चार्जर मिलना मुझे लगता है एक बहुत अच्छा साइन है आपको रेडमी के साथ जो देखने को मिला है। और रियलमी को थोड़ा सा सोचने वाली बात हो जाती है कि आपको 10 वॉट से थोड़ा सा ऊपर उठना चाहिए। लेकिन प्राइस रेंज अगेन मैं आपको कंसीडर करने को बोलूँगा, क्योंकि प्राइस में, अ, रेंज में आपको एक अच्छा खासा अंतर देखने को मिला है, जिसके बाद मैं ज़्यादा क्वेश्चन मार्क और ज़्यादा कंपैरिजन भी नहीं करा सकता। अगर आप देखेंगे यहाँ पर इन दोनों ही केबल्स को, तो आप देख सकते हैं कि रियलमी आपको ऑफर करता है माइक्रो यूएसबी केबल, वहीं आपको रेडमी में जो है टाइप सी केबल के ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे।
क्वालिटी वाइज काफ़ी ठीक ठाक है, कलर में एक हल्का सा अंतर है, लेकिन क्वालिटी और लेंथ मुझे लगता है एक जैसी ही होने वाली है। साथ ही आपको मिल जाता है ये केस कवर, लेकिन ये आपको रेडमी ऑफर करता है, रियलमी नहीं। तो ये एक अच्छी बात है कि इस कवर की क्वालिटी अपने आप में ठीक ठाक रहेगी, जिसे कि आप यूज़ कर सकते हैं अपनी ज़रूरत के हिसाब से। तो दोस्तों ये आ, सारी चीज़ें एसेसरीज़ के रूप में आपको देखने को मिल जाती हैं और साथ ही मिल जाते हैं प्यारे से फ़ोन, जिन्हें कि सेटअप कराना होगा सबसे पहले, फिर मैं आपके सामने डिस्कस करता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मेरे दोनों ही फ़ोन सेटअप हो चुके हैं और अगर मैं फटाफट एक बार इनकी display के बारे में बात करूँ तो काफ़ी सारे सिमिलैरिटीज़ और काफ़ी सारी डिफरेंसेस आपको देखने को मिल जाएंगे। साइज़ काफ़ी हद तक एक जैसा लग रहा है, अगल बगल मैंने यहाँ पर दोनों ही फ़ोन को लगा दिया है और देखेंगे display में कोई भी अंतर खास आपको देखने को मिल, नहीं मिला है साइज़ में। रियलमी आपको ऑफर करता है 6.5 इंचेस का I P S L C D panel, वहीं रेडमी आपको देता है 6.58 इंचेस का I P S L C D panel. अब डिफरेंसेस अब आना शुरू होंगे क्योंकि रियलमी आपको जो ऑफर करता है वो है भाई एच डी प्लस का रेजोल्यूशन, वहीं रेडमी में आपको देखने को मिल जाएगा फुल एच डी प्लस का रेजोल्यूशन। तो इसे आप एक बार नोटिस कर सकते हैं कि भाई कहीं ना कहीं आपको अंतर देखने को मिला है। और हम स्क्रॉलिंग कर रहे हैं भाई, इसका मतलब आप समझ रहे होंगे कि कहीं ना कहीं स्क्रॉल रेट आप देख सकते हैं कि 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट आपको रेडमी दे देता है। स्मूथनेस रेडमी में बहुत ज़्यादा है, टच सेंसिटिविटी भी काफ़ी बेहतर है आपका रियलमी की तुलना में। वहीं दोस्तों अगर हम पिक्सल डेंसिटी की बात करते हैं तो चूँकि फुल एच डी प्लस नहीं है तो आपको रियलमी में 270 पिक्सल पर इंचेस की पिक्सल डेंसिटी देखने को मिलेगी, वहीं रेडमी में 401 यानी कि 401 पिक्सल पर इंचेस की पिक्सल डेंसिटी देखने को मिल जाती है। नीचे की तरफ आपको हल्के से ज़्यादा बेजल दिखाई देंगे रेडमी की अपेक्षा रियलमी में, जिसे कि आप यहाँ पर थोड़ी सी नोटिस भी कर सकते हैं। ऊपर दोनों में ही आपको वाटर ड्रॉप नॉच मिल जाती है, जहाँ पर आपका सेल्फी camera होता है। ये सेल्फी camera रियलमी में आपका 5 मेगापिक्सल का रहेगा और रेडमी में ये आपका 8 मेगापिक्सल का रहेगा। लेकिन अब फिर मैं एक छोटा सा अंतर यहाँ पर लाने वाला हूँ, वो है भाई इनकी रिकॉर्डिंग कॉन्फ़िगरेशंस में, चूँकि आपको Realme 720 पिक्सल की वीडियो 30 FPS पर रिकॉर्ड करने का ऑप्शन देता है, वहीं 1080 पिक्सल की वीडियो को आप 30 FPS पर Redmi में रिकॉर्ड कर पाएंगे, यानी कि कहीं ना कहीं रिकॉर्डिंग कॉन्फ़िगरेशन में अंतर है जो कि गौर करने वाला भी है। नेक्स्ट अगर आप देखते हैं साइड को, तो दोनों ही फ़ोन्स के जो साइड रहते हैं काफ़ी हद तक सिमिलर आपको देखने को मिल जाएंगे। दोनों में ही आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलता है और साथ ही साथ वॉल्यूम कीज। दूसरी तरफ आपको दोनों में ही डेडिकेटेड सिम स्लॉट का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। अपर सेक्शन अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर रेडमी में आपको एक छोटा सा ऑडियो जैक और आईआर सेंसर दे रखा होता है रिमोट कंट्रोलिंग के लिए। और निचले हिस्से में अगर आप देखेंगे तो आपको देखने को मिल जाते हैं दोनों में ही स्पीकर्स, माइक और अंतर आना शुरू हो जाते हैं यहाँ से, क्योंकि ऑडियो जैक यहाँ पर आपका रियलमी में नीचे की तरफ रहता है और साथ ही साथ आपको माइक्रो यूएसबी दे रखी होती है रियलमी में, वहीं आपको रेडमी में टाइप सी पोर्ट देखने को मिलता है। यानी कि छोटे-छोटे अंतर हैं जो कि इनकी बनावट में भी हैं, साथ ही साथ इनके काम करने के तरीकों में भी हैं।
बनावट की बात चल रही है, लुक की बात चल रही है, तो डिस्कस करना ज़रूर से बनता है इन फ़ोन के बैक को। और फ़ोन का बैक बेहद डिसेंट सा दोनों का ही नज़र आएगा। लगभग लगभग दोनों ही ब्लैक कलर में आपके रहते हैं। काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको कलर ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे दोनों ही फ़ोन्स में, जिन्हें कि आप ऑनलाइन जाकर चेक कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। लेकिन हमारे पास ब्लैक कलर में ये दोनों अवेलेबल रहते हैं, जिनके लुक को आप देख सकते हैं। फटाफट अभी वीडियो को पॉज कर लो या फिर प्ले करते करते ही जो है कमेंट करके ये बता दो कि भाई कौन सा फ़ोन बैक के मामले में, बाकी कुछ और अभी जज नहीं करना है, सिर्फ बैक के मामले में कौन सा फ़ोन आपको अच्छा लगा है। मेरे को पर्सनली रेडमी थोड़ा सा ज़्यादा इंटरेस्टिंग इसलिए लग रहा है क्योंकि camera सेटअप भी थोड़ा सा यहाँ पर अट्रैक्टिव रहता है, क्योंकि रियलमी में आपको बेहद सिंपल सा camera सेटअप दे रखा होता है, एक सिंगल camera रहता है एट मेगापिक्सल का, लेकिन रेडमी आपको ट्रिपल camera ऑफर करता है fifty plus two plus two megapixel के, यानी कि फिफ्टी मेगापिक्सल के प्राइमरी लेंसेज, टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर और टू मेगापिक्सल के मैक्रो लेंसेज। हालांकि ये जो दो camera हैं, ये डेप्थ सेंसर और मैक्रो लेंसेज, इसका इस्तेमाल लोग कितना करते हैं ये आप अच्छी तरीके से जानते होंगे, लेकिन फिलहाल यहाँ पर मिले हैं तो इसकी तारीफ करना बनता है। टेन एट्टी पिक्सल की वीडियो दोनों ही कैमराज में, मतलब दोनों ही फ़ोन के camera से आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। चलते हैं अब दोस्तों बात करते हैं इंटरनल specifications की, और देखना होगा कि भाई आपको क्या-क्या देखने को मिल जाता है। और भाई इसे भी मैंने ओपन कर लिया। चलते हैं एक बार सेटिंग की तरफ रुक करते हैं। सेटिंग में अगर आप जाकर देखेंगे तो ब्राइटनेस यहाँ पर अभी मेरी मतलब मिड पर है, मिड से थोड़ा सा ज़्यादा है, आप देख सकते हैं दोनों की ब्राइटनेस को। ओवरऑल हालांकि ब्राइटनेस के मामले में मेरे को थोड़ा सा रियलमी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, लेकिन display क्वालिटी के मामले में मेरे को रेडमी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अबाउट फ़ोन सेक्शन चला जाए भाई, अबाउट फ़ोन सेक्शन में देखा जाए कि भाई आपको क्या-क्या देखने को मिल जाती हैं, तो ये हैं भाई कुछ टेक स्पेसिफिकेशन जिनके बारे में बात करना बनता है। शुरुआत इनके प्रोसेसर से करते हैं। रियलमी आपको Cortex A fifty five processor offer करता है, जो कि बिलो द एवरेज प्रोसेसर है। वहीं रेडमी आपको हीलियो का G ninety nine processor offer करता है, जो कि एक अच्छा प्रोसेसर है जिसमें कि आप gaming वगैरह भी आसानी से कर सकते हैं। तो ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन रहेगा जो कि इन फ़ोन्स में देखने को मिल गया है। दोनों ही फ़ोन्स आपके एंड्रॉयड ट्वेल्व पर काम करते हैं, लेकिन एंड्रॉयड ट्वेल्व का गो एडिशन आपको रियलमी में देखने को मिल जाएगा, यानी कि स्टैंडर्ड एंड्रॉयड नहीं मिला है। आप देखेंगे भी अगर जाके तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऐप के गो एडिशन देखने को मिल जाएंगे, गैलरी गो, गूगल गो, इस तरीके से आपको गो एडिशन दोनों देखने को मिल जाता है। तो ये एक छोटा सा पॉइंट आपको गौर करना होगा। बाकी प्रोसेसर के साथ अगर हम यहाँ पर रैम की बात करते हैं तो रैम एक्सपेंशन के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं आपको यहाँ पर Redmi 11 Prime में, लेकिन यहाँ पर Realme C30s में ऐसा कुछ भी नहीं है। ये चीज़ भी आपको थोड़ी सी गौर करनी होगी कि अगर आप हज़ार दो हज़ार रुपये एक्स्ट्रा खर्च कर देते हैं तो आपको कुछ एक्स्ट्रा स्पेसिफिकेशन मिल जाती हैं जो कि लॉन्ग टर्म में काफ़ी फ़ायदेमंद होने वाली है। अब दोस्तों चलना होगा एक बार इसके camera की बात कर लेते हैं। camera के साथ कुछ खेल करते हैं, हम लोग इसे आउटडोर में ले जाते हैं, कुछ इंडोर के भी सैम्पल्स लेते हैं, फिर आपसे डिस्कस करते हैं camera के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने camera से कुछ इमेजेस ले ली हैं। ब्राइटनेस को मैं थोड़ा सा और बढ़ाना चाहूँगा, यहाँ पर रेडमी की फुल करा लेते हैं। अब देखते हैं कि भाई कहाँ पर स्टैंड करती हैं इनकी क्वालिटी। यहाँ पर अगर हम बात रियलमी की करें तो थोड़ी सी हमारी अभी कमी रहती है, चलो इसको भी फुल करा लेते हैं ताकि आप और भी डिटेल से चीज़ों को देख पाए। ब्राइटनेस में कहीं ना कहीं मुझे लगता है रियलमी की ब्राइटनेस बहुत अच्छी है display की, और अगर आप इस चीज़ को देखेंगे तो आपको ये चीज़ महसूस भी होगी। अगर आप यहाँ पर बात करते हैं कलर्स की तो कहीं ना कहीं रियलमी के कलर्स आपको ज़्यादा पसंद आएंगे, लेकिन जो रेडमी के कलर्स रहते हैं वो बेहद ओरिजिनल रहते हैं। अगर आप इस ग्रीन कलर को देखेंगे तो आपको इस ओरिजिनलिटी का एहसास होगा। एक कॉन्फ़िगरेशन जो एक्स्ट्रा मिल जाती है आपको रेडमी वो है 50 मेगापिक्सल का सेंसर। अब भाई जूम कराते हैं और देखते हैं कि भाई जूमिंग क्वालिटी में कहाँ तक डिफरेंसेस आते हैं। सेम पत्ती पर ही मैं फोकस कर रहा हूँ और आप देख सकते हैं कि आप 50 मेगापिक्सल को देख सकते हैं और दूसरी तरफ आप देख सकते हैं 8 मेगापिक्सल को। डिफरेंसेस हैं, बिल्कुल हैं, लेकिन आ, मैं ये कहूँगा कि यहाँ पर बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है जिसकी वजह से आप ये कह दो कि मैं रियलमी को इग्नोर कर दूँगा। camera में अंतर है, लेकिन कहीं ना कहीं रियलमी की performance भी camera के मामले में बहुत ज़्यादा है, बहुत बेहतर तो नहीं कहेंगे, लेकिन हाँ बहुत अच्छी है नॉर्मली अगर हम देखते हैं इस प्राइस रेंज के हिसाब से। वही दोस्तों एक चीज़ मैं आपके सामने और दिखाना चाहता हूँ, ये फ़ोटो मैंने एकदम सेम एंगल से खींची थी और सेम मतलब मतलब एक ही हाथ मतलब दोनों हाथ में मैंने अलग अलग फ़ोन पकड़े थे और सेम टाइम पर ही मैंने क्लिक शटर बटन दबाई थी। ऐसे में आप देख सकते हैं कि कहीं ना कहीं शार्पनेस वगैरह हर चीज़ के मामले में आपको चीज़ें ठीक ठाक देखने को मिल जाएंगी रेडमी में भी, लेकिन कलर के मामले में आप इस आसमान के कलर को देखेंगे तो पूरी तरीके से इसने उसे चेंज कर दिया, इन्हेंस कर दिया है। लेकिन वही चीज़ आपको रियलमी में बहुत ही डिटेल में दिखाई दे रही है, बादल वगैरह एकदम साफ दिखाई दे रहे हैं, जिसकी मैं यहाँ पर करूँगा तारीफ़। हालांकि ये ऑटो फोकस का होता है, अगर आप चाहते तो अगर मैं चाहता तो इसे मैनुअली रेडमी को फोकस करता और ये चीज़ आ जाती, लेकिन मुझे लगता है कि ये चीज़ ऑटो फोकस में होनी चाहिए थी, नहीं किया है इसने। इस बात का यहाँ पर मैं पॉइंट मेंशन करूँगा। साथ ही अभी आप इसके और भी काफ़ी सारे पिक्चर सैंपल वगैरह देख रहे होंगे, जिसके बाद आप मेरे को ये तय करके बताएंगे कि इनमें से किसकी कॉन्फ़िगरेशन, camera कॉन्फ़िगरेशन ज़्यादा अच्छी लगी है। अब बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर इसके फेस लॉक और फिंगरप्रिंट स्कैनर की तरफ। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर है, यहाँ पर ये थंब लगेगा और यहाँ पर मैंने इस फिंगर को रजिस्टर करा रखा है। थोड़ा सा अंतर आ सकता है, लेकिन देखना ये होगा किस हद तक अंतर आता है, क्योंकि यहाँ पर भाई थंब तेज से लग जाता है और यहाँ पर फिंगर थोड़ा सा तेज धीमे से रिस्पॉन्स देती है, जिसकी वजह से हो सकता है आपको थोड़ा सा अंतर देखने को मिल जाए। तो फटाफट यहाँ पर मैं फिंगर को लगा लेता हूँ और यहाँ पर थंब को लगा लेता हूँ, तो लगभग साथ में ओपन हुआ है। फिर से इस चीज़ को ट्राई करके देखता हूँ, लगभग साथ में ओपन हो रहे हैं। फिर से इस चीज़ को ट्राई करके देखता हूँ, लगभग साथ ही ओपन हो रहे हैं। अब बात इनके फेस लॉक ही करते हैं, तो यहाँ पर राइज टू वेक मिल जाता है आपको Redmi 11 Prime में, और यहाँ पर C30 में ऐसे ऑप्शन नहीं दे रखे हैं। तो यहाँ पर मेरे को पहले ये बटन ऑन करनी पड़ेगी और ऐसे समय पर हमें सामने लाना पड़ेगा। तो लगभग साथ में ओपन हुए हैं, बट रियलमी थोड़ा सा मेरे को स्लो लगा है। पहले यहाँ बटन दबाइए फिर सामने लाइए, कुछ इस तरीके की रिस्पॉन्स यहाँ पर मिल जाती है। तो रियलमी का फेस लॉक मेरे को थोड़ा सा स्लो लगता है। अगर मैं दोनों के ही बटन्स को ऐसे ऑन कराकर सामने की तरफ लाऊं तो आप देख सकते हैं कि रियलमी थोड़ा सा स्लो है और इस चीज़ को आप अच्छी तरीके से नोटिस कर पाएंगे रेडमी के सामने। समटाइम्स मैंने इसे इस्तेमाल किया और एक चीज़ और भी गौर करी है कि रियलमी का फेस लॉक एक बार में रिकॉग्नाइज भी नहीं हो रहा है। और जब मैं इसे सेटअप कर रहा था तो मैंने एक सीरियस इशू वहाँ पर नोट किया कि ये लो लाइट में तो बहुत ही अनसेटिस्फैक्ट्री performance दे रहा है इसका फेस लॉक, क्योंकि जब मैं रजिस्टर कर रहा था तो ये मेरा रजिस्ट्रेशन ले ही नहीं रहा था, फेस को रजिस्टर ही नहीं कर रहा था, बताता था लाइट की कमी है, जबकि लाइट एकदम प्रॉपर है। और अभी भी आप इस चीज़ को देख सकते हैं कि काफ़ी डिले के बाद ही ये ओपन करता है, यानी कि सोचने समझने के बाद भाई ये ओपन करता है। थोड़ा सा भाई आपका प्राइवेसी का ख्याल लगता है रियलमी इस चीज़ को थोड़ा सा आप भी नोटिस कर सकते हैं, लेकिन ये चीज़ एक पॉइंट हो सकती है जिस वजह से आप इस फ़ोन के को ले या ना ले ये तय कर सकते हैं। एक एक्स्ट्रा पॉइंट थोड़ा सा मेरे को और लगा है, मैं सोच रहा था आपसे बता दूँ, वो ये है कि इस फ़ोन में आपको यानी कि Redmi 11 Prime में आपको एनएफसी का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि रियलमी में नहीं है। हालांकि एनएफसी को यूज़ नहीं कर रहा है आज की तारीख में, बट एक एक्स्ट्रा पॉइंट था तो मैंने यहाँ पर मेंशन कर दिया। अब चलते हैं फाइनल रिव्यू की तरफ और देखते हैं कि इन दोनों में से कौन सा फ़ोन मुझे ज़्यादा बेहतर लगा है। तो फाइनली अब हम लोग बढ़ते हैं फाइनल रिव्यू की तरफ और यहाँ पर हम आपको बताएंगे कि मुझे कौन सा फ़ोन अच्छा लगा है। फाइनल रिव्यू बिल्कुल मत मिस कर, आ, मिस करा करिए किसी भी वीडियो का, क्योंकि SRJ टेक पर, टेकवर्ल्ड पर जो फाइनल रिव्यू आता है उससे पूरा पूरा गेम चेंज हो जाता है। क्योंकि कभी-कभी वीडियो में आपको लगता है यार ये लेना चाहिए, लेकिन जब आप रिव्यू सुनते हो तो लगता है यार फर्जी में इतने एक्स्ट्रा पैसे खर्च कर रहे थे, मेरे को तो यही लेना है। तो अभी फाइनल रिव्यू के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि इस पे जाएं यानी कि रियलमी में जाएं या फिर रेडमी में जाएं। कीमत के बारे में मैंने आप, आपसे शुरुआत में ही डिस्कस कर लिया था और अब मैं बात करता हूँ क्वालिटी प्लस आपको जो फीचर्स मिल गए। सबसे पहले तो ये फ़ोन अलग-अलग कैटेगरी के लोगों के लिए बने हैं। एक होता है सिंपल होता है कि मतलब मुझे सोशल मीडिया चलानी है, मेरे को हल्की फुल्की लूडो जैसे मतलब गेम खेलने हैं और बाकी कोई खास खुरपेची हमें करनी नहीं है। तो एक तो वो लोगों के लिए है जिनके लिए मैं सजेस्ट करूंगा कि आप रियलमी पे चले जाओ, सस्ता फ़ोन है, एंड्रॉयड का गो एडिशन मिल जाता है, ज़्यादा खुरपेची नहीं होगी, ज़्यादा इसमें आपको दिमाग नहीं लगाना है। लेकिन जिन लोगों को थोड़ा बहुत gaming का मतलब चस्का है, साथ ही आप चाहते हैं कि थोड़ा सा बहुत एडवांस टास्क हम इससे कर सकें, तो आपको मैं सजेस्ट करूंगा कि आप रेडमी में चले जाओ। बाकी आपने जो डिफरेंसेस हैं वो सबके सब देख लिए होंगे कि भाई कहाँ क्या मिल जाता है, कहाँ camera अच्छा मिल रहा है, कहाँ क्या अच्छा नहीं मिल रहा है। बाकी जो मेरा रिव्यू है वो थोड़ा सा ऐसा है कि camera वगैरह सब उन्नीस बीस का अंतर है, कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं है। बैटरी में भी उन्नीस बीस का अंतर है, हालांकि चार्जिंग कॉन्फ़िगरेशन में अंतर जरूर है, लेकिन वो भी मैं बहुत बड़ा पॉइंट मान के नहीं चलता हूँ क्योंकि प्राइस में भी अंतर है। इस बात को आपको एक्सेप्ट करना होगा क्योंकि प्राइस में आपको ये फ़ोन दो तीन हज़ार रुपये सस्ता मिलेगा इसके कंपैरिजन में। हालांकि यहाँ पर आपको रैम एक्सपेंशन मिल जाएगा, प्रोसेसर अच्छा देखने को मिल जाएगा, फास्ट चार्जिंग मिल जाएगी, जो कि इसमें नहीं मिली है, इसमें तो टाइप सी भी नहीं मिली है। तो मानते हैं कि कॉन्फ़िगरेशन के मामले में अगर, अगर मैं खरीदूँ तो मैं ऐसे प्रेफरेंस दूंगा, लेकिन अगर आपका यूजेस बहुत सिंपल है, ज़्यादा खुरपेश नहीं करनी है, ऑनलाइन स्टडी करनी है, बच्चों को देना है, तो ये बेहतर है। लेकिन अगर आपको थोड़ा बहुत एक्सट्रीम टास्क करने का सूझ रहा है कि भाई थोड़ा सा हमें करना है, फ़ोन अच्छा होना चाहिए, लुक वाइज भी अच्छा होना चाहिए, तो मैं कहूँगा फिर आप इस पर जाओ, क्योंकि camera थोड़ा सा अच्छा है, कलर्स इसके ओरिजिनल ज़्यादा हैं रियलमी के कंपैरिजन में। बाकी ब्राइटनेस के मामले में या फिर कह लीजिए कि फ़ोटो इन्हेंस के मामले में रियलमी भी किसी से पीछे नहीं है। सेल्फी camera में आपने इस चीज़ को अच्छे से देखा होगा कि किस तरीके से जो स्काई का कलर था वो वहाँ पर एकदम वाइट हो गया था रेडमी में, और जो रियलमी था उसने जो है स्काई के कलर को एकदम जेन्युइनली दिखाया कि नहीं नीला कलर का है। तो ये चीज़ें भी मेरे को थोड़ा सा रियलमी की ज़्यादा अच्छी लगी है camera के मामले में, सेल्फी camera के मामले में, जो कि मेरे को रेडमी में थोड़ा सा मुझे लगा कि मेरे को मैनुअली एडजस्ट करना पड़ेगा, उसके बाद ही ये चीज़ आ पाएगी। तो ये सारी चीज़ें आपको सोचनी है, कम प्राइस पे नहीं जाना है, मतलब ऐसा नहीं सोचना है कि कम प्राइस है तो फ़ोन अच्छा नहीं होगा। अगर आपके यूजेस सिंपल हैं तो फिर आप इस पर जाओ, लेकिन अगर आपके यूजेस थोड़े से एक्सट्रीम है, आप gaming का इरादा बना रहे हो, BGMI फिर से आने वाला है, तो फिर मैं तो कहूँगा कि आप इस पर चले जाओ। देखने में भी अच्छा है, कॉन्फ़िगरेशन थोड़ी सी आप है, आपको स्टैंडर्ड एंड्रॉइड 12 मिल जाता है क्योंकि इसमें गो मिला है, इसमें आपको स्टैंडर्ड मिला है, तो आप इस पर चले जाओ। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा और इसी तरीके की मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए हमें सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। बड़ी मेहनत से वीडियो बनाई जाती है भाई, इसलिए सब्सक्रिप्शन कंपलसरी है। मारो सब्सक्राइब फ़ौरन अभी के अभी। तो फिलहाल हमें इस वीडियो के अंदर दीजिए इजाज़त। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।